पिहावा गाओं में कई लोग बीमार हो चुके हैं डेंगू के पैर पसारने के बाद स्वास बिवाग पे हर्थम मचा हुआ है स्वास बिवाग की टीमे लगातर गाओं का दोरा भी कर रही हैं बीमार लोगों को अस्पिताल में एडमिट कराया जा रहा है प्रदेश में डेंगू को लेकर स्वास बिवाग अलर्ट मोट पर है एक बार फिर से डेंगू को कहर देखने को मिल रहा जिसके चलते पर इशारी लगातर बनी हुई है पोशामी की बात कर ले या तमाव शित्रों की बात कर ले जनकरी सामने आ रही है कि इस तिकाफी खराब होती हुई नजर आ रही है बीते 24 गंटे में लखनाओं से 21 नए मामले भी डेंगू के सामने आ चुके हैं तो डेंगू एक पर फिर से पैर पसारता हुआ नजर आ रहा है स्वास भीवा की टीम ने गाउं का द्वारा भी किया है तो वहीं बताने हैं कि लोगों को अस्पताल में भी बर्ती कराया जा रहा है डेंगू काफी तेजी के साथ फैल रहा है नगर नगम की टीम लगातर कारवाई भी कर रही है तो लखनाओं एकी दिन में 21 नए केस दामने आ चुके हैं इसके चलते लोगों में काफी डर भी है मौसम में बदलाब के साथ डेंगू भी खमलावर हो रहा है बताने की वीते 24 गंटे में लगबग 25 लोगों की डेंगू की रेपोर्ट पॉजिटिव आई है जबकि साथ लोगों में मलेरिया की भी बुष्टी हुई है जन्वरी से अब तक शहर में डेंगू के 335 और मलेरिया के 300 से जार्वा मरीज मिल चुके हैं सरकारी और निजी अस्पतालों में करीब दरजन बर डेंगू रोगी भरती होकर इलाज भी करा रहे हैं तो उताने की डेंगू के साथ बुखार के रोग्यों की प्रेटलिट्स भी कम होती हुई नजर आ रही हैं प्रेटलिट्स कम होने के चलते हैं लोग अस्पताल में भरती भी हो रहे हैं डॉक्टर यही सलादे रहे कि कहीं भी पानी खटा ना होने दे यहीं कि पानी खटा होगा तो मच्छर पनपिंगे जिसके चलते डैंगू का कहर एक बर फिर से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है लगातर जनकरिया मिल रही है डैंगू के चलते आए दिन परिशानी लगातर हो रही है कई लगों की डैंगू की चेपिट में आने से मौत भी हो चूकी है लखनाओ की बात करले वार्णासि की बात करले को शामी की भी इस्थितर यही बनी हुए है तो राजदानी लखनाओ में डैंगू अब जानलेवा हो चुका है लखनाओ से सम्वारता शुबम पांडे हमारे सा जोड़ चुके अबट देने के लिए शुबम बीते 24 गंटे में लगबग 20 से जादा मामले डैंगू के सामने आ चुके हैं और डैंगू जानलेवा होता हुआ खास तोर पर नज़र आ रहा है क्या कुछ अभी ताज़ अब देचा आपके पास जबलकू राजधानी लखनाओ में एक बार फिर से डिंगू ने अपना कहर दिखाना शुरू कर दिया है लगबग 300 से अधिक मरीज अब तक राजधानी लखनाओ में आ चुए हैं और इस सीजन की पहली मौत की बात भी कही जा रही है हाला कि इसे लेकर की पुष्टी नहीं है तमाम अन्य चीजों की भी बात इस पूरे मामले में निकल करके सामने आ रही लेकिन मरीजों की बढ़ते हुई संख्या ने जरूर स्वास्तिभाग के माते पर चिंता की लकीरे कीजती हैं क्योंकि अब तक करीब 300 से अधिक मरीज सामने राजधानी लखनाओं में आ चुका है राजधानी लखनाओं के लगबग सभी सरकारी अस्पतालों में जो वाल्ड बनाए गए थे जो बेड रखे गए थे वो सब भी बताय जा रहा है मरीजों की बढ़ती हुई संख्या की विड़े से स्वास्ति भाग अलग अलग जगाओं पर इसे संबंदित जो है इंतजाम भी किये हैं जिससे की अगर मरीज और भी जादा बढ़ें तो उन्हें समुचित इलाज़ दे करके बुखार के प्रकोप से बचा आजा सके इतना होती है वो मनमाने डंग से पैथलोजी की जांच के रुपएं ना ले सके इसको लेकर के बे तैयारी की जा रही है फिलाल तीन सो से अधिक मरीज होने की वड़े से जो राजधानी लगनाओं के अस्पताल है उनके बेड़ पूरी तरी के से फुल है और तमाम चीजों पर व लेंगू का कहर सबसे जरुद देखने को मिल रहा है कौशामभी में भी कहर सिती बनी हुई है और इस्पताल की सिती क्या आई विस्तार से बताएं जी बिलकुल बता दो ये बलिहावा जो मूरत बिन ब्लाक का एक गाउँ है यहाँ पर संक्रमर से तक्रीबन तीन दरजन से अधिक लोग बीमार हैं और जिसमें बताया जा रहा है कि यहाँ के ग्रामिलों में इस वत हम विसी गाउँ में मौजूद है यहाँ ग्रामिलों और यही सब इस तिदिया जो है इसमें इस पूरे मामले को लेकर के स्वास्त महकमा कल यहाँ पर बगायदा एक टीम लगा करके गाउं में लोगों को दबाई विद्रित कर रहा है परकि यहाँ स्वास्त महकमे की बात कर ले जाया तो पूरी तरीके से अगर डेवू जैसे इस तिदिया उत्पन होती है तो उसके लिए जिला अस्पताल में बूरी तैयारी की गई है जी बिल्कुल चले चीके बने रही है और इसी बीच शुवम का भी रुक कर लेते हैं शुवम जिस तरीके से प्लेट लेट्स कम होती है तो उस्पताल में जाना ही पढ़ता है मरीज लगातार इस्पताल पहुच भी रहे है अगर हम इस्पतालों की सिती जानना चाहे तो वहाँ पर क्या क संख्या बढ़ने की स्थिति में अलग से वाल्ड और बेड़ भी बढ़ाय जा रहे हैं तमाम चीजों की विवस्थाएं करी जा रहे हैं जिसे की परजन और मरीजों को किसी बी तरह से अस्पताल आने पर देक्टों का सामना ना करना पड़े लेकिन मरीजों की बढ़ते लेकिन इन तमाम चीजों से निपटने के लिए स्वास्तिभाग और सीमो अधिकारियों और इनके कारेले की तरफ से जरूर चीजों को परखने का काम किया जा रहे हैं जिससे कि लोगों को किसी बीतरह की कोई दिक्कत का सामना ना करना पड़े चुले ठीके आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जनकरी हमारे साथ साथ करने के लिए